नमस्कार, हमारे सामने एक 28 वर्षीय युवती की कुंडली 22 सितंबर उन्नीस सौ बानवे छः बजकर बारह मिनट पर इनका जन्म हुआ है। ये कुंडली कन्या लगन की कुंडली है और चंद्रमा कर्क राशि में एकादश भाव में बैठे हैं। लगन के स्वामी बुध हैं, राशि के स्वामी चंद्रमा स्वयं है, क्योंकि कर्क राशि चंद्रमा स्व राशि में अपनी राशि में बैठा हुआ है। लगन का मालिक बुध लग्नेश लगन में है। लग्नेश का लगन में होना जीवन में अच्छे मान सम्मान, अच्छे चरित्र की तरफ इशारा करता है। वहीं साथ ही साथ व्यक्ति स्वयं के बल पर जीवन में कुछ करने में सक्षम होता है। बुध जैसा ग्रह जब उच्च का हो, मूल त्रिकोण राशि का हो, स्वग्रही हो, भद्र नामक महापुरुष योग में हो, तो व्यक्ति का जो वाणिज्य है, व्यक्ति की जो कैलकुलेशन है, व्यक्ति की जो सोच समझ है, वो बहुत अच्छी होती है। ऐसे लोग पढ़ाई में अगर चाहें तो जीवन में अच्छे से अच्छा स्तर प्राप्त कर सकते हैं। बुध की ये स्थिति इस प्रकार के रिजल्ट यहाँ दे रही है। समझदारी, दो तरीके की समझदारी जीवन में होती है, एक शिक्षा की, एक विद्या की। शिक्षा की समझदारी देने वाला ग्रह बुध है, जो आपको जीवन में अच्छी शिक्षा देगा, और विद्या की समझदारी देने वाला ग्रह है बृहस्पति। कि आपको सामाजिक कितनी समझ है, आप समाज के लोगों को किस तरीके से देखते हो, उनके साथ कैसा व्यवहार है, कैसी रिस्पेक्ट है, वो सब यहाँ दिखाई देता है। अपने आप में बुध और बृहस्पति लगन में बैठे हुए हैं, व्यक्ति को समझदार बनाते हैं। बुध बृहस्पति लगन में बैठ के दिग्बली भी होते हैं। दिग्बली ग्रह का मतलब ये होता है, ये वो ग्रह है जो आपको सही समय पर सही समझदारी देगा। यानी ये व्यक्ति आचार से, व्यवहार से, विचारों से, चरित्र से, जीवन में स्वयं के बल पर कुछ करने की क्षमता रखने वाला, इन सबसे मजबूती लिए हुए है। बहुत अच्छा योग कुंडली के लगन में ही दिखाई दिया है। लगन में सूर्य भी विराजमान है। द्वादश का मालिक जब लगन में होता है तो ये कहीं ना कहीं एक घर से दूरी का कॉम्बिनेशन भी होता है। मैंने कुछ क्लासिकल्स किताबों में पढ़ा है कि सप्तम का मालिक लगन में हो या लगन का मालिक सप्तम में हो, व्यक्ति अपने जन्म स्थान से बहुत दूर जाता है, विदेश में जाता है, विदेश में जाके पढ़ना, विदेश में जाके कार्य करना या घर से दूर चले जाना, ऐसे कॉम्बिनेशन इस प्लेनेट के यहाँ दिखाई देते हैं। तो ये बहुत अच्छा योग कुंडली के लगन में तीन ग्रहों का योग बना हुआ है, क्योंकि बुध दशमेश भी हैं और बृहस्पति चतुर्देश भी हैं, इसलिए जीवन में भूमि, जमीन, जायदाद, वाहन सुख, प्रोफेशनल लाइफ का सुख, स्वयं के बल पर कुछ करने का सुख व्यक्ति को प्राप्त होता है।
अब बात करेंगे चंद्रमा की। चंद्रमा एकादशेश होके एकादश भाव में कहा जाता है चंद्रमा वो ग्रह है जो हर सवा दो दिन में राशि बदल लेता है। अब ऐसा कोई ग्रह है जो हर सवा दो दिन में राशि बदल ले, इसका मतलब उसके लाभ देने के अवसर भी ज़्यादा हो जाते हैं। जब लाभ के अवसर देने की बात मैं करता हूँ तो कह सकते हैं कि ये सोर्स ऑफ इनकम के लिए अच्छा है, आपको मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम भी ये दे सकता है। कुंडली में बन रहे हैं बहुत अच्छे धन योग, वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। धन भाव कुंडली के अंदर ये एकादश भाव आपकी सोर्स ऑफ इनकम को दर्शाता है, यानी कि आपकी प्रोफेशन के लाइफ से आप कितना पैसा कमा रहे हो। वहीं ये शुक्र कुटुंब का पैसा दिखा देता है, तो शुक्र अपनी राशि में स्वग्रही होकर घर परिवार से सहयोग दिलाता है, कुटुंब का सहयोग दिलाता है। बच्चा जहां पैदा होता है उसका पैदा होने के बाद घर परिवार के लोग तरक्की करते हैं जीवन में। अब आई बारी शनि की कि शनि पंचम भाव में बैठा है। पंचम, एकादश और दूसरे घर का जब आपस में संबंध हो तो ये बहुत सुंदर धन योग है। इसको कहते हैं जीवन में किसी भी परिस्थिति में व्यक्ति हो, इसको कभी भी जीवन में धन की कमी नहीं होगी। ये ईश्वर कृपा से एक बहुत अच्छा योग यहाँ बना। पंचमेश का पंचम में जाना, शनि की राशि में होना, वक्री होना आपको एक तकनीकी शिक्षा की तरफ इशारा करता है, टेक्निकल एजुकेशन की तरफ इशारा करता है और अच्छी शिक्षा का ये घोतक भी है, क्योंकि शनि वक्री है, व्यक्ति के भीतर नए नए विचार देता है। व्यक्ति इसको कहते हैं वक्री प्लेनेट के अंदर चेष्टा बल बढ़ जाता है, यानी वो किसी न किसी प्रकार की खोजबीन आदि की प्रवृत्तियों में भी लगा रहता है। तो ये चंद्रमा से भी इसका अच्छा योग बना, शुक्र से भी योग बना, शुक्र भाग्येश भी हैं तो भाग्य के हिसाब से भी स्थितियां अच्छी हो गई। शनि ने अकेला यहाँ चंद्रमा और शुक्र के साथ मिलकर सुंदर धन योग का निर्माण किया है। अब बात करते हैं मंगल केतु के योग की। कहा जाता है अष्टम का मालिक अगर दशम में बैठेगा तो प्रोफेशनल लाइफ में प्रॉब्लम देगा। इसका सीधा सीधा सा मतलब है कि जीवन में मंगल और केतु की ये युति आपकी प्रोफेशनल लाइफ में संघर्ष कराएगी। साथ ही साथ मंगल जब यहाँ बैठते हैं तो यहाँ से वो पंच, पंचम भाव पे आठवीं दृष्टि भी डालते हैं। ये वो कॉम्बिनेशन है जो आपको संतान प्राप्ति में समस्या दे सकता है। जैसे कभी-कभी संतान प्राप्ति में देरी होना या मिसकैरेज के बाद संतान होना, या ये कह सकते हैं कि ऑपरेशन से संतान होना, वो स्थितियां यहाँ दिखाई दे रही हैं। लेकिन तीसरे घर का मालिक जब छठे घर में दशम में बैठता है तो व्यक्ति अपने प्रोफेशन को बढ़ने के लिए, प्रोफेशन, प्रोफेशन में तरक्की पाने के लिए अपनी पूरी जियो जान झोंक देता है उसके अंदर, यानी पूर्ण मेहनत करता है और मेहनत के बल पर जीवन में तरक्की हासिल करता है। तो ओवरऑल कुंडली बहुत अपने आप में बेहतर है, ईश्वर कृपा से व्यक्ति जीवन में तरक्की करेगा। अब बात करते हैं नवांश कुंडली ये आपके प्लेनेट की स्ट्रेंथ को दर्शाती है कि यहाँ देखिएगा बृहस्पति जो सप्तम भाव का मालिक है, वो सप्तम भाव का मालिक नवांश कुंडली में द्वादश भाव में पहुँचा हुआ है। इसका क्या मतलब है? सप्तमेश द्वादश में पहुँचे और नीच का हो, लेकिन साथ में उच्च का मंगल है, यानी व्यक्ति घर से दूर जाकर प्रोफेशनल लाइफ करेगा, घर से दूर जाकर जीवन में सुख साधन अर्जित करेगा, घर से बहुत दूर जाकर विवाह के चांसेस बनेंगे। इसको कहते हैं विवाह का योग घर से बहुत दूरी पर जाकर, क्योंकि साथ में मंगल उच्च का होकर द्वादश में है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ये प्रोफेशनल लाइफ के लिए अच्छा है। अब नवांश कुंडली में भी आप देखेगा सप्तम का मालिक लगन में, यहाँ भी सप्तम का मालिक बृहस्पति लगन में, यहाँ भी सप्तम का मालिक बृहस्पति सूर्य लगन में। इसका मतलब है आपने अपने जीवन में बहुत कम उम्र में आप विदेश चले गए और विदेश में जाके रह रहे हैं, और आने वाली सारी दशाएँ भी ये कहती हैं कि आप विदेश में ही रहने वाले हैं। एक बात तो यहाँ ये आ गई है। दूसरी बात यह है कि आपने मुझसे जो सवाल पूछा है कि we all live together here, we wanted to know if she will be married in Australia और इन अनदर कंट्री और बैक इन इंडिया। देखिए, मुझे ज़्यादा संभावना यही लगती है कि वहीं रहकर ही विवाह होगा, वापस आने के चांसेस बहुत कम दिखाई देते हैं, वहीं रहने के चांसेस ज़्यादा हैं, वहीं रहना वहीं विवाह करना, ऐसे चांसेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। और आपने पूछा है will the boy be in profession और इन बिजनेस। देखिए, जब मैं कुंडली के सप्तमेश की स्थितियां द्वादश में देखूं और यहाँ भी सप्तम भाव का मालिक अपने से सप्तम में बैठा है, तो ये नौकरी की तरफ ज़्यादा इशारा करते दिखाई दे रहा है। अच्छी बात यह है कि यह एक बहुत अच्छा संयोग दे रहा है, अच्छी नौकरी वाला लड़का दे रहा है, प्रोफेशनल लाइफ उस व्यक्ति की अच्छी होगी। बाकी सब चीज़ें तो जो उस लड़के से शादी करेंगे उसकी कुंडली से देख के पता लगेंगी, लेकिन इनकी से जितनी चीज़ें पता लगती हैं वो मैंने आपको बताई है। मैरिड लाइफ वाइज कोई बहुत ख़राब कॉम्बिनेशन मुझे इस चार्ट में अभी तक कोई नज़र आया नहीं है। फिर भी जो भी आप विवाह करेंगे वो लड़के की कुंडली से कुंडली मिलान करके विवाह करें, गुण मिलान के चक्कर में ना आए, क्योंकि इनको चल रही है अभी बुध की महादशा। बुध में चल रहा है राहु। बुध नवांश कुंडली में थर्ड हाउस में बैठा है, मंगल की राशि में मंगल से दृष्ट है। बुध पंचम का मालिक होके तीसरे घर में है, उसके साथ आई बुध में राहु। राहु मंगल की राशि में ही बैठा हुआ है।
और मंगल द्वादश में। अब ऐसी परिस्थितियों में जब विवाह से संबंधित स्थितियाँ होती हैं, इसमें कभी-कभी क्या होता है, बहुत बार ये लगेगा कि हाँ विवाह होने वाला है, रिश्ता बनने वाली है बात, लेकिन बात बनते बनते अधूरी रह जाती है या बात बिगड़ जाती है, क्योंकि इसको मैं एक प्योर कॉम्बिनेशन अभी शादी का नहीं कहूँगा। संभवतः मुझे ऐसा लगता है इस व्यक्ति का जो विवाह है वो 2022 में जाकर होगा। 2021 में कोई इतने स्ट्रांग कॉम्बिनेशन मुझे अभी नज़र नहीं आ रहे हैं। इतना कह सकता हूं कि बुध राहु की दशा ने एक तरीके से शादी की स्टार्टिंग तो कर दी है कि राहु और शुक्र अनकंडीशनल मैरिज कराने में सक्षम हैं, और यहाँ राहु और शुक्र दोनों बिल्कुल आमने सामने, इसलिए शुक्र यहाँ इसको पूरा सहयोग दे रहा है। लेकिन एक तरीके से अभी 2021 शुरू होने वाला है, राहु ने विवाह के प्रॉमिस बना दिए हैं। आप रिश्ते देखेंगे, कुछ रिश्ते आपको अच्छे लगेंगे, कुछ खराब लगेंगे, लेकिन कुछ कुल मिला के जो स्थितियां हैं वो तो 2021 के आखिरी तक या 2022 के शुरुआत में जाकर पहुंच जाएंगी। तो चिंता की ऐसी कोई बात नहीं है। हॉरोस्कोप में योग भी ऐसे हैं जो मैरिज को अभी तक डिले करा रहे हैं। उसका रीज़न है बृहस्पति ग्रह, कि बृहस्पति ग्रह जो यहाँ सप्तमेश का हो गया लेकिन नवांश में नीच का हो गया। महिलाओं की कुंडली में शुक्र से ज़्यादा प्रधानता बृहस्पति को दी जाती है, क्योंकि बृहस्पति पति का कारक है। ऐसे में व्यक्ति अगर पूजा पाठ करने में रुचि रखता है, ईश्वर के प्रति आराधना रखता है, तो ऐसे लोगों को शुक्ल पक्ष के बृहस्पतिवार से जो आने वाला भी बृहस्पतिवार आ रहा है, आप उससे भी स्टार्ट कर सकते हैं। और कम से कम तीन माला रोजाना ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः मंत्र की माला का जाप बच्चे को करना चाहिए। और बृहस्पतिवार के दिन कथा, व्रत और आरती जो होती हैं, क्या बृहस्पतिवार के व्रत रख सकती हैं, कथा व्रत भी पढ़ सकती, कर सकती हैं, कथा की किताब आती है इसकी पूरी, तो वो कीजिएगा, जिससे आपके बृहस्पति देव आपको ब्लेसिंग्स देंगे, बृहस्पति ग्रह में स्ट्रांग हो जाएंगे। अपने आप में एक बहुत बेहतर स्थितियां यहाँ से हैं, बाकी कोई कमी इस चार्ट में मुझे लगती नहीं है। भविष्य के हिसाब से देखें तो प्रोफेशनल लाइफ भी आगे ग्रोथ करती दिखाई दे रही है। तो कुंडली में अच्छे योग हैं जिसके बारे में मैंने आपको यहाँ बताया भी है। बृहस्पति की पूजा कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पन्ना रतन पहनना इनके लिए एक सूटेबल स्टोन होगा। कुंडली मिलान करके विवाह करें, वो भी इनके लिए अपने आप में एक बेहतर कंडीशन रहेगी। तो आपने जो सवाल मुझसे पूछे थे उसके बारे में मैंने आपको बताया है। कुंडली में देरी के योग हैं शादी के, इसलिए आज इनकी वर्ष उम्र 28 हो गई है। जल्दी के योग नहीं थे, इसलिए ऐसी स्थितियों में मैंने अधिकतर देखा है जीवन में 28 से 30 के बीच में ही जाके विवाह होता है।
तो उसके लिए आप इंतजार कीजिए, जो अच्छे से अच्छा वर हो वो चुनिएगा, कुंडली मिलान करके विवाह करिएगा, क्योंकि शादी अगर 30 साल की उम्र में होती है तो 30 साल और जीवन में पति के साथ गुजारने होते हैं, तो आने वाला 30 साल बेहतर हो, उसके लिए आप कुंडली मिलान का सहारा ले सकते हैं। तो ये था आपकी हॉरोस्कोप का एनालिसिस। इन बातों के बारे में मैंने आपको बताया, उन पर गौर कीजिएगा, पूजा पाठ कीजिएगा। मैंने आपको कोई ज़्यादा पूजा पाठ नहीं बताई है, लेकिन उतना ही करेंगे तो भी अच्छा रहेगा। नमस्कार।